मनासा तहसिल अंतरगत आने वाले ग्राम पड़दा में नीजी विध्याले ग्रीनवे पब्लिक स्कूल के अध्यापक और शिक्षक पर फीस नहीं देनी की बात को लेकर कक्षा दूसरी के छात्र के साथ मारपीट के आरोप लगे जिसको लेकर पीलित पक्ष मंगलवार को कलेक्टर कार्याले पहुँचा जहां उसने अपने पुत्र के साथ मारपीट की एक शिकायती आवेदन जिला शिक्षा अधिकारी के नाम कलेक्टर की जनसुनवाई में पेश किया जिसमें अवंतिवाई पती राजुरावत ने बताया कि उनका बालक गिरामपड़दा गिरिनवे पबलिक स्कूल में कक्षा दूसरी का छात रहे वे किसी कारणवश इसकूल की फीज देने में लेट हो गए जिसको लेकर इसकूल के शिक्षक वेभव और अर्चना तंबोली दुआरा बालक के साथ मारपीट की गई जिसमें बालक के सिर और कोहनी में चोट आई है जब बालक ने घटना किरम घरा कर बताया तो बालक के पितार आजुरावट इसकूल पहुंचे और इसकूल में पुरे मामले की जानकारी ली गई जिस पर इसकूल परभंदक ने बच्चे के साथ मारपीट करने की बात से साफ इंकार कर दिया और फीज जमा करानी की बात को लेकर बहस करने लगे जिस पर दोनों के बीच कहा सुनी शुरू हो गई उप्रोक्त मामले को लेकर इसकुल परवंदक दुआरा भी बालक के पितार आजुरावत के खिलाफ थाने में शिकायद दर्ज कराई गई पारा थान हमें मेरे किसी नहीं सुनी दर्ज और पत्चीस साल में लड़का हुआ यह घट ना था काई रही कि मेरे को समझा दिया तक ना तो इसका मेडिकल होने दिया ना कुछ भी नहीं नहीं होने दिया सर इसको बार-बार पीस की बोलते हैं मैंने का मैं एक दो-चार आर दिन और मेर स्वयविन कर जाएगी में और मैं आपकी पीस में पढ़ा हूंगा तो भी ठीक नहीं तो आपकी पीस जमा करवा किया मैं दूसरे तरफ एडिमिसन कर वा लूँगा अर्चिना मेडम और किस बात पर मारा आपको फीस जमा करने के लिए क्या बोलते हैं आपको कि फीस जमा कराओ फिर आपने क्या बोला कि हम करा देंगे फिर उन्होंने क्या करा कि हमको मारा कहा का मारा आपको कैसे मारा काई से मारा हाथ से मारा हाथ से कहा लगी कहा आपके बताओ मुझे इतर दि इसकुल में मारते हैं आपको मेडम मारते हैं क्या अभी सर से मिलें अंदर आप